Hello friends, welcome to SSC coaching centre. दोस्तों आज की वीडियो में बात करेंगे साधारण ब्याज, चक्रवृद्धि ब्याज के प्रश्नों की, जो मिक्स क्वेश्चन होते हैं दोस्तों उनकी बात करेंगे। और इसमें एक बहुत ही ज़रूरी टाइप बनता है जिसमें आपसे रेट पूछा जाता है और रेट आपको निकालना मुश्किल होता है, तो उसी के लिए एक ट्रिक लेकर के आया हूँ। वीडियो को आप अंत तक जरूर देखिएगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। पहला प्रश्न है आपका, किसी धनराशि पर दो वर्ष का साधारण ब्याज है चार हज़ार रुपये, साधारण ब्याज है चार हज़ार रुपये और चक्रवृद्धि ब्याज है चार हज़ार चार सौ रुपये है, तो ब्याज की दर ज्ञात करो। दर पूछ रहा है तो ये दर निकालना थोड़ा मुश्किल होता है, तो इसके लिए दोस्तों दर निकालना है आपको, रेट निकालना है, रेट प्रतिशत निकालना है। तो इसके लिए क्या फॉर्मूला होता है मैं बता देता हूँ। टू इंटू टू इंटू दोस्तों C I minus S I बटे में रहेगा दोस्तों आपका एस आई, ठीक है। और रेट निकालने के लिए क्या करेंगे, सौ से मल्टीप्लाई कर देंगे। क्लियर। अब इसी में रख दीजिए संख्या को, टू इंटू सी आई कितना है, चक्रवृद्धि ब्याज कितना है आपका चौवालीस सौ है, माइनस साधारण ब्याज है आपका चार हजार, ठीक है, और एस आई आपका कितना है चार हजार, चार हजार है दोस्तों ये चार हजार, ठीक, मल्टीप्लाई सौ। अब देखिए इसको सॉल्व करते हैं, चौवालीस सौ में से चार हजार घटेगा तो कितना बचेगा, चार सौ बचेगा, बटे में दोस्तों कितना रहेगा आपका चार हजार रहेगा, ठीक है, इंटू कितना रहेगा आपका सौ रहेगा। अब इसको कटा के सॉल्व कर लीजिए। देखिए दो जीरो से आपके ये दो जीरो कट जाएंगे, एक जीरो से एक कट जाएगा, चार से कटाऊंगा चालीस को दस बार में, दस का मल्टीप्लाई दो से करूंगा, दस दूनी का कितना बीस, तो रेट कितना हो जाएगा बीस प्रतिशत का आपका रेट हो जाएगा। आपका आंसर आ गया, रेट हो गया बीस प्रतिशत का। बी ऑप्शन में आपका आंसर दे रखा है। देखिए इस प्रश्न को एक और तरीके से कर सकते हैं। एक और तरीके से करने का तरीका क्या होता है, आपको देखिए दो राशि दी गई है, एक ये वाली एक ये वाली। ये साधारण ब्याज है, ये चक्रवृद्धि ब्याज है। आप इस चीज को भूल जाइए। आपको क्या करना है, जो पहली वाली राशि उसे प्रिंसिपल मानिए और जो दूसरी वाली राशि है उसको अमाउंट। तो प्रिंसिपल आपका दोस्तों कितना है चार हजार है, अमाउंट कितना है चार हजार चार सौ, ठीक है। अब देखिए कोई राशि चार हजार से चार हजार चार सौ हो रही है तो कितनी ब्याज हो रही है उस पर आप बोलेंगे चार सौ रुपये का ब्याज। ब्याज पर किस पर मिलता है, प्रिंसिपल। प्रिंसिपल कितना है आपका चार हजार है, ठीक है। रेट निकालना है प्रतिशत के लिए सौ से मल्टीप्लाई कर देंगे आप, तो दो जीरो से आप यहाँ दो जीरो कटाइए, ठीक है, दो जीरो दो जीरो कटाइए, एक जीरो से एक कटेगा, चार से कटाऊंगा चालीस को दस बार में, तो एक वर्ष का जो रेट है वो कितना है दस प्रतिशत का। भाई एक वर्ष का रेट दस प्रतिशत है और बात हो रही है दो वर्ष की, तो दो वर्ष का कितना हो जाएगा, दो से आप मल्टीप्लाई कर देंगे तो दस दूने का बीस प्रतिशत का रेट हो जाएगा दो वर्ष का। आई दोस्तों बात समझ में, तो मैंने आपको दोनों ही तरीके से बता दिया। अगर कोई कोई तरीका जो आपको अच्छा लगे आप उस तरीके से प्रश्न को सॉल्व कर सकते हैं, ठीक है दोस्तों। अब देखेंगे अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है, किसी धनराशि पर 20% की दर से दो वर्षों का प्राप्त साधारण ब्याज दो हज़ार रुपये है, तो उसी धनराशि पर उसी दर से दो वर्षों का प्राप्त चक्रवृद्धि ब्याज कितना होगा।
बहुत ही बढ़िया प्रश्न है दोस्तों। देखिए आपको निकालना है चक्रवृद्धि ब्याज सी आई। तो इसके लिए दोस्तों क्या फॉर्मूला होता है यहाँ पर मैं बता देता हूँ कि सी I S I बराबर, ठीक है, S I into one plus R divided by two hundred. ये दोस्तों फॉर्मूला होता है जब आपको सी आई निकालना है और एस I दे रखा है, ठीक है। अब सी आई निकालना है, एस I आपको कितना दे रखा है, साधारण ब्याज कितना दे रखा है आपको दो हज़ार, तो यहाँ पर दो हज़ार लिख दीजिए सीधा सीधा। आप बोलेंगे लिख दिया, प्लस वन लिख दीजिए। रेट कितना है आप बोलेंगे बीस का रेट है, तो आप सीधा सीधा बीस लिख दीजिए, बटे में कितना है सीधा सीधा दो सौ है। अब मैं इसे कटाऊंगा, बीस एकम बीस कटेगा, बीस से कट जाएगा दो सौ दस बार में। दस का मल्टीप्लाई एक में करो, दस एकम दस, दस में एक जोड़ेंगे ग्यारह बट्टे दस, कितना हो जाएगा ये ग्यारह बट्टे दस। तो इसको ये कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा आपका दो हज़ार। ये कितना दोस्तों हो जाएगा, ये हो जाएगा आपका ग्यारह बट्टे दस, ठीक है। सॉल्व कीजिए, सॉल्व करूंगा तो ये हो जाएगा एक जीरो से एक जीरो कट जाएगा, मल्टीप्लाई कीजिए, ग्यारह दूने का कितना हो जाएगा बाईस, और दो जीरो मतलब बाईस सौ। तो आपका सी आई कितना है, आपका सी आई कितना है बाईस सौ रुपये है। बाईस सौ कहाँ दे रखा है, सी ऑप्शन में। भाई साधारण ब्याज तो आपका दो हज़ार था, लेकिन चक्रवृद्धि ब्याज कितना प्राप्त होगा, बाईस सौ रुपये प्राप्त होगा उसी राशि पर उतने ही समय में कितना प्राप्त होगा, बाईस सौ रुपये प्राप्त होगा। सबकी समझ में दोस्तों अच्छे तरीके से प्रश्न आ गया होगा। अब देखेंगे अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है, एक धनराशि चक्रवृद्धि ब्याज की दर से दो वर्षों में चौबीस सौ बीस रुपये तथा तीन वर्ष में छब्बीस सौ बहत्तर हो गई, तो ब्याज की दर ज्ञात करो। देखिए मैंने आपको एक अभी तरीका बताया था फर्स्ट क्वेश्चन में कि जब आपको अलग अलग दो राशियां दे रखी हो तो पहली राशि को आप क्या मान लीजिए प्रिंसिपल, दूसरी राशि को अमाउंट मान लीजिए। प्रिंसिपल आपका चौबीस सौ बीस है, दूसरी राशि कितनी है छब्बीस सौ बासठ है। अब कोई राशि चौबीस सौ बीस से कितनी होगी, छब्बीस सौ बासठ होगी, कितनी बढ़ गई आप बोलेंगे दो सौ बयालीस बढ़ गई। कितने पर बढ़ गई, प्रिंसिपल पर। प्रिंसिपल कितना चौबीस सौ बीस, ठीक है। अब दर निकालना है, रेट निकालना है, क्या करेंगे सौ से मल्टीप्लाई कर देंगे, ठीक है, यहाँ तक बात। तो जीरो से तो आपका यहाँ जीरो कट जाएगा, और देखिए दो सौ बयालीस से दो सौ बयालीस कट जाएगा एक बार में, और एक का मल्टीप्लाई आप दस से करेंगे तो दस ही तो रहेगा, तो रेट कितना दस प्रतिशत का रेट हो गया। ये आपका आंसर हो गया डी ऑप्शन। बताइए इतना बड़ा प्रश्न था और आपने कितने समय में कर दिया, ज़्यादा से ज़्यादा पाँच सेकंड में ही तो कर देंगे, इससे ज़्यादा का समय तो आप नहीं लगाएंगे जब आपको तरीका अच्छे से मालूम हो गया तो। सबकी समझ में दोस्तों बात आ गई। अब देखेंगे अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है, पाँच हजार रुपये की धनराशि पर दस परसेंट की साधारण ब्याज की दर से दो वर्षों का प्राप्त चक्रवृद्धि ब्याज और साधारण ब्याज का अंतर कितना होगा। अंतर वाले प्रश्न भी पूछे जाते हैं साधारण ब्याज और चक्रवृद्धि ब्याज में, तो इसके लिए दोस्तों एक फॉर्मूला होता है। यहाँ पर जो बात हो रही है इस समय दो वर्ष की, तो दो वर्ष के लिए दोस्तों क्या फॉर्मूला होता है सबसे पहले मैं यहाँ पर आपको बता देता हूँ। डिफरेंस बराबर, डिफरेंस ही तो निकालना है, तो डिफरेंस बराबर पी आर का स्क्वायर बटे में रहता है हंड्रेड का स्क्वायर, ठीक है। ये आपका दो वर्ष के लिए फॉर्मूला होता है जब आपको अंतर निकालना है दो वर्ष का, ठीक है। अब आपको डिफरेंस निकालना है, प्रिंसिपल कितना है पाँच हज़ार दे रखा है आपको, तो पाँच हज़ार लिख लीजिए, क्लियर यहाँ तक बात। इंटू रेट कितना दे रखा है दस, तो दस का आप क्या करेंगे स्क्वायर करेंगे, क्योंकि स्क्वायर हो रहा है तो दस का स्क्वायर कितना सौ हो जाएगा। बटे में क्या दे रखा है हंड्रेड का स्क्वायर, हंड्रेड का स्क्वायर मतलब दस हज़ार हो जाएगा।
ठीक है, अब इसको सॉल्व कर लीजिए, आपका आंसर आ जाएगा। देखिए दो जीरो से मैं यहाँ पर सीधे सीधे दो जीरो कटा दूँ, यहाँ पर दो जीरो से दो जीरो कटा दूँ, क्या बचा, डिफरेंस कितना आया, पचास ही तो आया। डिफरेंस कितना बचा आपका, पचास रुपये का बचा। तो चक्रवृद्धि ब्याज और साधारण ब्याज का जो अंतर होगा वो कितना होगा, पचास रुपये का होगा। पहला ऑप्शन क्या हो गया, सही आंसर। उम्मीद करता हूं सभी की समझ में दोस्तों प्रश्न बहुत ही अच्छे तरीके से आ गया होगा, किसी को भी कोई समस्या कोई डाउट नहीं होना चाहिए। ठीक है दोस्तों, अब देखेंगे अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है, यदि किसी धनराशि पर 10% की वार्षिक दर से दो वर्ष का प्राप्त चक्रवृद्धि ब्याज एवं साधारण ब्याज का अंतर साठ रुपये हो तो धनराशि बताओ। इस बार दोस्तों आपको अंतर दे दिया गया है और मूलधन बताना है, धनराशि बताना है। कोई बात नहीं, कब की बात है, दो वर्ष की। तो दो वर्ष के लिए तो फॉर्मूला मैंने अभी अभी बताया था, डिफरेंस बराबर पी आर का स्क्वायर बटे में हंड्रेड का स्क्वायर, यही तो फॉर्मूला बताया था दो वर्ष के लिए। अब डिफरेंस आपको दे रखा है साठ रुपये का, तो साठ लिख लीजिए बराबर। प्रिंसिपल निकालना है तो प्रिंसिपल ऐसे ही रहने दो, आर कितना दे रखा है दस, दस का कर देंगे स्क्वायर तो ये हो जाएगा आपका सौ, बटे में क्या हंड्रेड का स्क्वायर मतलब दस हजार। तो यहाँ पर सीधे सीधे आपके ये दो जीरो तो कट गए, यहाँ तक तो कोई दिक्कत नहीं। अब यहाँ पर सौ बचा, सौ का मल्टीप्लाई मैं कितने से कर दूंगा, साठ से कर दूंगा, तो ये कितना हो जाएगा, छः हज़ार हो जाएगा। इधर क्या बचा पी, तो प्रिंसिपल कितना निकल के आया, छः हज़ार रुपये आपका प्रिंसिपल निकल के आ गया, और बी ऑप्शन में दे रखा है छः हज़ार। ये आपके प्रश्न का हो गया सही आंसर। उम्मीद करता हूं दोस्तों कि सभी की समझ में बहुत ही अच्छे तरीके से प्रश्न आ गया होगा, चाहे आपको डिफरेंस निकालना हो, चाहे डिफरेंस दे रखा हो, प्रिंसिपल निकालना हो, आपकी समझ में अच्छे से प्रश्न आ गया। ठीक है, अब देखेंगे अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है, छह हजार रुपये की राशि पर दस परसेंट की वार्षिक दर से तीन वर्ष का चक्रवृद्धि ब्याज एवं साधारण ब्याज का अंतर कितना होगा। ठीक है, चक्रवृद्धि ब्याज साधारण ब्याज का अंतर, इस बार बात हो रही है तीन वर्ष की। तो दो वर्ष के लिए तो आप सीख गए हैं, लेकिन तीन वर्ष के लिए अब आप फॉर्मूला देख लीजिए क्या होता है तीन वर्ष के लिए। ठीक है, तीन वर्ष के लिए देखिए, तीन वर्ष के लिए होता है डिफरेंस बराबर पी आर का स्क्वायर बटे में हंड्रेड का स्क्वायर। आप बोलेंगे सर ये तो दो वर्ष के लिए बताया आपने, तो यहां तक तो होता ही है दो वर्ष के लिए, लेकिन तीन वर्ष के लिए क्या करेंगे, इंटू तीन सौ प्लस आर बटे में कितना सौ। अगर आप तीन सौ प्लस आर बटे में सौ जोड़ देंगे तो ये तीन वर्ष के लिए आपका बन जाता है। ठीक है, अब निकाल लीजिए डिफरेंस। डी बराबर प्रिंसिपल आपको छः हज़ार दे रखा है, छः हज़ार लिखो, आर कितना है दस, दस का स्क्वायर करेंगे सौ बटे में हंड्रेड का स्क्वायर करेंगे दस हज़ार, इंटू तीन सौ में क्या करेंगे आर जोड़ेंगे, आर कितना है दस, तो तीन सौ में दस जोड़ेंगे, ये हो जाएगा तीन सौ दस बटे में कितना सौ।
बस कटा लीजिए, आपका प्रश्न का आंसर आ गया। एक जीरो से मैं यहाँ एक जीरो ये कटा लूँगा, ये वाले जीरो से ये गया, ये वाले से ये वाला गया, एक दो तीन से एक दो तीन जीरो ये गए, छः बचा मल्टीप्लाई इकतीस बचा, डिफरेंस आ जाएगा, दोनों का मल्टीप्लाई कर लीजिए, छः एक कम छः का छः, छः तिरिक का कितना अट्ठारह, एक सौ छियासी रुपये आपका डिफरेंस आ गया तीन वर्ष का। एक सौ छियासी कहाँ दे रखा है, आप बोलेंगे सर सी ऑप्शन में दे रखा है। ठीक है, तो ये क्या आ गया आपके प्रश्न का सही आंसर आ गया। तो मैंने अभी आपको क्या सिखाया, दो वर्ष के लिए डिफरेंस बता दिया, तीन वर्ष के लिए भी बता दिया, और रेट निकालना हो वो भी सिखा दिया। जो आपके इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनते थे चक्रवृद्धि ब्याज साधारण ब्याज से, वो मैंने आपके लिए करा दिए। अब इनको कराने से क्या होगा कि अब जो एग्जाम में प्रश्न पूछे जाएंगे उनको सॉल्व करने में आपको कोई भी समस्या नहीं होगी। ठीक है दोस्तों, बात सभी की समझ में आ रही है। वीडियो पसंद आया लाइक करें, दोस्तों में शेयर करें। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन का बटन दबा दें ताकि सभी वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक जरूर पहुंचे। ठीक है दोस्तों, वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।